हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे zerodha brokerage calculator का। दोस्तों इंट्राडे और डिलीवरी सेगमेंट में आप अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर ट्रेडिंग करते हैं तो कितने brokerage charges आपको लगेंगे, कितने चार्जेस आपको यहाँ पे देने पड़ सकते हैं। तो जीरोधा के जो ऑफिशियल कैलकुलेटर है फ्रेंड्स, वहाँ पे लाइव में बाय सेल करके डेमो देने वाला हूँ आप सभी को पूरा फुल एक्सप्लेन इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो आपको समझ नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स ये रहा जीरोधा का brokerage calculator, यहाँ पे वेबसाइट में ओपन कर चुका हूँ इसका ऑफिशियल, ठीक है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकते हैं या फिर दोस्तों गूगल में भी सर्च करके यहाँ पे पहुँच सकते हैं। तो ये रहा इंट्राडे इक्विटी और दोस्तों यहाँ पे डिलीवरी इक्विटी। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं इक्विटी में तो दोस्तों यहाँ पे कितने चार्जेस लगेंगे, brokerage charges कितने लगेंगे वो हम यहाँ पे जानने वाले हैं और डिलीवरी का भी यहाँ पे जानने वाले हैं। अगर आप पूरा फुल रिव्यू देखना चाहते हैं तो उसके लिए मैं दोस्तों आप सभी को थोड़ा सा वेट करें, मैं बताने वाला हूं कि क्या आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल इंट्राडे इक्विटी और यहाँ पे डिलीवरी में जो भी आप ट्रेडिंग करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो मैं आप सभी को यहाँ पे एक्सप्लेन पहले कर देता हूँ। दोस्तों मान लीजिए किसी कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है करंट में कितना, सौ रुपये। उसको दोस्तों आपने बाय किया सौ रुपये पे, सेल किया एक सौ दस रुपये पे, और कितने क्वांटिटी, सौ क्वांटिटी, मतलब हंड्रेड क्वांटिटी। यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप सभी को एनएससी और यहाँ पे दोस्तों ट्रांजैक्शन, यहाँ पे दोस्तों टर्नओवर दिख रहा होगा। टर्नओवर का मतलब है दोस्तों जो आप बाय कर रहे हैं उसको दोस्तों आप उतना अमाउंट से इंटू कर दें, मतलब गुना कर दें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है टोटल जुड़ के यहाँ पे निकल जाता है आपका बाइंग और सेलिंग दोनों अमाउंट जुड़ के यहाँ पे दोस्तों आपका जो है हो जाता है टर्नओवर। दोस्तों जितना क्वांटिटी आप बाय कर रहे हैं जितना प्राइस में और जितना में आप सेल कर रहे हैं, ठीक है, दोनों को मिला के अगर आप जोड़ देते हैं तो वो टर्नओवर आपका बन जाता है। तो यहाँ पे इक्कीस हज़ार टोटल टर्नओवर आप सभी को दिख रहा होगा। अब यहाँ पे चार्जेस की बात करें तो ब्रोकरेज यहाँ पे कितना लगा, छः रुपये तीस पैसा यहाँ पे आपका जो है ब्रोकरेज लग गया। उसके बाद फिर यहाँ पे जो चार्जेस आप सभी को दिख रहा है ये दोस्तों लगभग सभी ब्रोकर्स में सेम रहते हैं क्योंकि ये गवर्नमेंट के द्वारा लगाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से चार्जेस हैं, एस चार्जेज हैं, मतलब कि सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन टैक्स तो यहाँ पे लगता है, एक्सचेंज यहाँ पे ट्रांजेक्शन चार्ज, क्लियरिंग यहाँ पे चार्जेस आप सभी को लग रहे हैं, ठीक है, जीएसटी लग रहा है, सेबी लग रहा है चार्जेस, ठीक है, और यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी चार्जेस लग रहा है। तो टोटल यहाँ पे चार्जेस की हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं टोटल टैक्स एंड चार्जेस कितना, ग्यारह रुपया अट्ठाईस पैसा। तो यहाँ पे ब्रोकरेज लगा छः रुपया तीस पैसा, ठीक है। ये आप यहाँ पे देखते हैं बाय और सेल दोनों का है। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा क्वांटिटी इंक्रीज कर देते हैं, जैसे कि एक हज़ार क्वांटिटी में यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना हो गया, यहाँ पे हो गया दो लाख दस हज़ार रुपये का ये जो है ट्रांजेक्शन्स हो गया। टोटल दोस्तों ट्रांजेक्शन्स हो गया दो लाख दस हज़ार रुपये का। brokerage charges देखते हैं सीधा यहाँ पे चालीस रुपये लग चुका है, बाय साइड लगा बीस रुपया, सेल साइड लगा बीस रुपया, टोटल हो गया चालीस रुपया। ये हो गया ब्रोकरेज। एस चार्जेस देख सकते हैं यहाँ पे क्या लगा हुआ है और बाकी का यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं। और टोटल चार्जेस की बात करें तो छियासी रुपये चौहत्तर पैसा यहाँ पे चार्जेज लगा है, ठीक है। नेट प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो यहाँ पे नौ हज़ार नौ सौ तेरह रुपये, ठीक है। ये रहा इंट्राडे में, ठीक है। अब हम दोस्तों बात करेंगे इक्विटी में। उससे पहले दोस्तों अगर आपको ये जानना है कि यहाँ पे हमने जो कम क्वांटिटी बाय किया था तो यहाँ पे हमें कम लग रहा था चार्जेस, पर हम ज़्यादा क्वांटिटी बाय किए हैं तो यहाँ पे चालीस रुपये फ्लैट चालीस रुपये लग गया, ठीक है। दोनों साइड बाय और सेल साइड मिला के यहाँ पे चालीस रुपये हुआ है। ये क्यों होता है और कितना परसेंट चार्जेस लगता है, zero point zero three percent यहाँ पे दोस्तों, या फिर रहता है कि विच is lower, यानी बीस रुपये भी यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो उसमें से जो लोअर रहता है वो अप्लाई होता है। तो इस कॉन्सेप्ट को पूरा समझना चाहते हैं, ये सब चार्जेस कितना लगता है, एमसी वगैरह पूरा जानना चाहते हैं जीरोधा का, तो इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ। उसमें दोस्तों मैं आप सभी को इंट्राडे डिलीवरी और यहाँ पे ऑप्शन चार्जेस के बारे में भी एक्सप्लेन कंप्लीट किया हूँ, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आई बटन पे क्लिक करके वॉच कर सकते हैं आप, ठीक है। अब हम दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसमें डिलीवरी में। डिलीवरी सेगमेंट में अगर आप यहाँ पे बाय करते हैं या इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप सभी को पता है दोस्तों कि ब्रोकरेज यहाँ पे नहीं लगता है जीरोधा में। तो इसलिए अगर आप एक इन्वेस्टर हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, एक दो दिन से आप ज़्यादा होल्ड करना चाहते हैं तो जीरोधा या फिर आप एंजल वन चुन सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ब्रोकरेज नहीं लगता है आप सभी को, ठीक है। brokerage charges नहीं देना होता है डिलीवरी सेगमेंट में। तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है जीरोधा का, आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप एंजल वन में भी जाना चाहते हैं, अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो वो भी अच्छा demat account है, उसमें भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब Delivery Charges की बात करें तो बाय और सेल, बाय हमने किया है कितना हंड्रेड रुपये में, सेल हमने किया है एक सौ दस रुपये में, और कितना क्वांटिटी मतलब कितना शेयर हमने बाय किया है, एक सौ शेयर हमने बाय किया है यहाँ पे, ठीक है। टोटल यहाँ पे टर्न ओवर हो गया, देख सकते हैं आप, टोटल टर्न ओवर यहाँ पे दोस्तों हो गया कितना, देख सकते हैं इक्कीस हज़ार यहाँ पे टोटल टर्नओवर हो गया, ठीक है। इक्कीस हज़ार टर्नओवर पे ब्रोकरेज यहाँ पे जीरो हो गया। यहाँ पे इंटरडे में लगा था दोस्तों छः रुपये तीस पैसा, लेकिन यहाँ पे brokerage charges जीरो हो गया डिलीवरी में, ठीक है। बाकी का सेगमेंट में दोस्तों आपको चार्जेस यहाँ पे देने पड़ेंगे। जैसा कि अगर आप इधर से कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ पे डीपी चार्जेस आपको नहीं लग रहा था इंटरडे में, पर यहाँ पे आपको डीपी चार्जेस देने पड़ रहे होंगे, मतलब कि दोस्तों डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्जेस जो है आपको यहाँ पे देना पड़ता है, ठीक है। तो इस हिसाब से यहाँ पे टोटल चार्जेस की बात करें तो उनचालीस पॉइंट यहाँ पे सेवन एट यहाँ पे हो गया, मतलब कि दोस्तों थर्टी नाइन रुपये करीब चालीस रुपये लगभग यहाँ पे आपको टोटल चार्जेस देने होंगे अगर आप इतना क्वांटिटी बाय करते हैं और टोटल टर्नओवर इक्कीस हज़ार रुपये के टर्नओवर पे इतना चार्जेस आपको देना पड़ जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे थोड़ा क्वांटिटी इंक्रीज करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वांटिटी भी इंक्रीज आप कर रहे हैं, फिर भी brokerage charges आपको यहाँ पे नहीं लग रहा है। और हम यहाँ पे इंक्रीज करते हैं तो brokerage charges दोस्तों कुछ भी नहीं लग रहा है, देखते हैं डिलीवरी सेगमेंट में कोई भी यहाँ पे ब्रोकरेज आपको नहीं देना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे इतना ज़्यादा अमाउंट हो गया तो देखते हैं एस टी टोटल यहाँ पे कितना हो गया चार्जेस, और टोटल चार्जेस की बात करें फ्रेंड्स तो देख सकते हैं यहाँ पे कितना चार्ज यहाँ पे कितना चार्ज यहाँ पे लग रहा है, तेईस हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये। ये कितना रुपये प्रॉफिट होने के बाद यहाँ पे लग रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी एंटर कर दिया था, जिसकी वजह से यहाँ पे इतने सारे दिखा रहे हैं। तो दोस्तों ये था जीरोधा के इंट्राडे brokerage charges और डिलीवरी के जो brokerage charges होता है वो मैं आप सभी को कंप्लीटली एक्सप्लेन कर दिया हूँ लाइव डेमो दोस्तों ब्रोकरेज कैलकुलेटर को यूज करके, ठीक है।
तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल वाले आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचता रहे, ठीक है। और किसी भी तरह से डॉट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को भी लाइक करें फ्रेंड्स, ठीक है। आप कुछ लर्निंग करना चाहते हैं शेयर मार्केट से रिगार्डिंग तो दोस्तों एजुकेशन पर्पज़ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank for watching this video.